हमारे साथी जाते हैं ये बात कहने कि जो लोग आदिवासियों का सवाल उठा रहे हैं उनको तुमने जेल में बंद कर रखा है। दलितों के लिए आवाज उठाते हैं तो आप आनंद तेलतुंबड़े हो जाएंगे, मुसलमानों के लिए उठाते हैं तो शर्जील इमाम हो जाएंगे। पहलू खान की हत्या करने वाले व्यक्ति को बीजेपी के नेता के माला पहनाते हैं। इस कैंपस में ABVP का ये वायलेंस का कल दिन कल के दिन हमने जो देखा वो कोई पहला नमूना नहीं था। दो हज़ार सोलह में के एम सी के अंदर घुस के के एम सी की थिएटर सोसाइटी पर हमला करने वाला भी ABVP था। दो हज़ार सत्रह में रामजस कॉलेज में पचपन बरस के टीचर का गला दबाने वाला भी ABVP था। जे एन यू के अंदर मास्क करके स्टूडेंट्स के हॉस्टल्स में घुसकर उन पर हमला करने वाला भी ABVP था। और हर जगह जिन लोगों पर हमला हुआ उनके सवाल क्या थे? कल हमारे साथी जाते हैं ये बात कहने कि जो लोग आदिवासियों का सवाल उठा रहे हैं उनको तुमने जेल में बंद कर रखा है। उन्नीस में जे एन यू पूछ रहा था, जो लोग इक्वल सिटीजनशिप के लिए सवाल उठा रहे हैं उनको तुमने जेल में बंद कर रखा है। लगातार जो भी व्यक्ति इस देश में यह फैसला करता है कि वो इस देश में दबे कुचलों के लिए लड़ना चाहता है, चाहे वो डॉक्टर आनंद तेलतुंबड़े हो, अगर आप दलितों के लिए आवाज उठाते हैं तो आप आनंद तेलतुंबड़े हो जाएंगे, मुसलमानों के लिए उठाते हैं तो शर्जील इमाम हो जाएंगे, आदिवासियों के लिए उठाते हैं तो जी एन साई बाबा, महिलाओं और इस रेप कल्चर के खिलाफ आप रिपोर्टिंग भी करना चाहते हैं तो आप सिद्दीकी कप्पन हो जाएंगे। जगह जगह पर जिस तरीके से पूरे देश में संविधान को रौंदा जा रहा है, इस यू ए पी ए, इस एन आई ए, पी एस ए जैसे एक्ट्स के तहत, दूसरी तरफ हमारे कैंपसेस में ABVP का वायलेंस उसी देश की बड़ी पिक्चर का एक माइक्रोकॉज्म है। यहां पर ABVP का सबसे बड़ा हथियार कोई ABVP की गुंडागर्दी नहीं है। ABVP का सबसे बड़ा हथियार है उसकी इंप्यूनिटी। ये वही इंप्यूनिटी, वही गुंडागर्दी है जो हिटलर के राज में स्टॉर्म ट्रूपर्स को मिली थी और जिसके चलते तमाम यहूदियों को, तमाम कम्युनिस्टों को, तमाम डेमोक्रेटिक वॉइसेस को खुलेआम कत्ल करने का आदेश सरकार की तरफ से मिलता है और किसी तरह की कार्यवाही इन गुंडों पर नहीं होती है। आज हम देखते हैं कि गुजरात के एंटी मुस्लिम पोग्राम में भीषण रेप करने वाले ग्यारह लोगों को आजाद कर दिया जाता है, माला पहनाई जाती है। पहलू खान की हत्या करने वाले व्यक्ति को बीजेपी के नेता के माला पहनाते हैं। जगह जगह पर मॉब लिंचर्स को सेलिब्रेट किया जाता है। यति नरसिंहानंद जैसे लोग, कपिल मिश्रा जैसे लोग, अनुराग ठाकुर, प्रवेश वर्मा, जिन्होंने समाज में जहर घोलने का काम किया है, आज वो जेल में नहीं है। वो लोग हैं मिनिस्ट्रीज में, वो लोग हैं पार्लियामेंट में, और जेल में कौन है? जिन्होंने लोगों के बीच में जाकर ये कहने की हिम्मत करी कि अधिकार कोई देता नहीं है, छीनना पड़ता है, और इस संविधान को जीवित रखने का काम जो लोग कर रहे थे, चाहे वो शाहीन बाग की महिलाएं हो, चाहे वो दिल्ली के बॉर्डर पे बैठे किसान हो, चाहे वो हमारी यूनिवर्सिटी के professor G N Sai Baba, professor Hany Babu हो, चाहे आपके और मेरे जैसे स्टूडेंट्स शर्जील इमाम, उमर खालिद हो, हर किसी पर बॉडीली अटैक करके इस सरकार को लगता है कि जनता की चेतना को रोक देगी। हम इस सरकार से और ABVP के गुंडों से कहना चाहते हैं कि दबे कुचलों को आवाज देना हम अपना कर्तव्य समझते हैं और हम इंस्पिरेशन ढूंढते हैं भगत सिंह में, ढूंढते हैं अंबेडकर में, ग्रामसी में, लाइबनेक्ट में। और वो लोग अगर तुम्हारी जेलों से, तुम्हारी लाठियों, तुम्हारी बंदूकों से नहीं डरे तो ये कभी अपने जहन में मत लाना कि हम डर जाएंगे। साथियों, आज की ये सभा A B V P को, D U के वी सी को और दिल्ली पुलिस को यह चैलेंज है कि इस यूनिवर्सिटी में संविधान को बचाने की लड़ाई, बेहतर समाज बनाने की लड़ाई मजबूती से लड़ी जाएगी और आपका दिन आएगा जब आपको ये कैंपस छोड़ के जाना होगा। शुक्रिया।